Hello students, how are you? बच्चों, आज hindi की कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों, अपनी अपनी उत्थान hindi व्याकरण, रफ कॉपी और पेंसिल लेकर बैठ जाएं और ध्यानपूर्वक आज का सेशन अटेंड करें। लड़का, लड़की, यहाँ पर लड़का एक वचन का बोध करा रहा है और लड़के अनेक वचन का बोध करा रहे हैं। कुर्सी, कुर्सियां, कुर्सी यहाँ पर एक वचन का और कुर्सियां यहाँ पर बहुवचन का बोध करा रही हैं। घोड़ा, घोड़े, घोड़ा यहाँ पर एक वचन और घोड़े यहाँ अनेक वचन का बोध करा रहे हैं। इस प्रकार जिन संज्ञा शब्दों से उसके एक या अनेक होने का बोध होता है उसे हम वचन कहते हैं। और बच्चों, आज हमारा पढ़ने का विषय है वचन, जिसे अंग्रेजी में नंबर कहते हैं, यानी संख्या। आज हमारा वचन टॉपिक पढ़ने का उद्देश्य किसी व्यक्ति, प्राणी, पशु, पक्षियों एवं वस्तुओं की संख्या संबंधी जानकारी प्राप्त करना है। तो आओ बच्चों, कुछ उदाहरणों द्वारा वचन टॉपिक को समझने का प्रयास करते हैं। वचन की पहचान केवल संज्ञा शब्दों से ही नहीं, अपितु सर्वनाम और क्रिया शब्दों द्वारा भी की जा सकती है। आइए इसे कुछ उदाहरणों के माध्यम द्वारा सीखने का प्रयास करते हैं। सर्वनाम शब्दों द्वारा वचन की पहचान। यहाँ पर वह पढ़ रही है, रही है एक वचन का बोध करा रहे हैं, इसीलिए वह शब्द का प्रयोग हुआ है। वे पढ़ रही हैं, रही हैं यहाँ पर बहुवचन का बोध करा रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर वे शब्द का प्रयोग हुआ है। वह एक वचन के लिए और वे यहाँ बहुवचन के लिए प्रयोग किए गए हैं। जिस प्रकार सर्वनाम शब्दों द्वारा वचन की पहचान की जा सकती है, उसी प्रकार क्रिया शब्दों द्वारा भी वचन की पहचान की जा सकती है। hindi भाषा में कुछ ऐसे शब्द भी पाए जाते हैं जिनका रूप निर्धारित करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, इसीलिए उनको जानने के लिए कि वह एक वचन है या बहुवचन है, उन शब्दों का हम वाक्यों में प्रयोग करते हैं और वाक्यों में क्रिया के रूप द्वारा हम ये जानते हैं कि वह शब्द एक वचन है या बहुवचन है। तो आइए हम क्रिया शब्दों द्वारा वचनों की पहचान करना सीखते हैं। यहाँ पर एक उदाहरण दिया गया है। यहाँ पर जैसे कि छात्र खेल रहा है, छात्र खेल रहे हैं। यहाँ पर आप पिक्चर में देख रहे हैं बच्चे कि यहाँ पर एक छात्र खेल रहा है और यहाँ पर अनेक छात्र खेल रहे हैं, परंतु फिर भी हमने दोनों वाक्यों में छात्र एक जैसा ही लिखा है। हमने यहाँ पर छात्रों शब्द का प्रयोग नहीं किया है, लेकिन हम ये कैसे जानेंगे कि यह एक वचन है या बहुवचन है? तो इसकी पहचान हम वाक्य में आए क्रिया शब्दों द्वारा कर सकते हैं, जैसे कि छात्र खेल रहा है, रहा है यहाँ पर हमें एक वचन और छात्र खेल रहे हैं हमें यहाँ पर बहुवचन का बोध करवा रहे हैं। तो बच्चों, हमने यह जाना इन उदाहरणों के माध्यम से कि वचन की पहचान केवल संज्ञा शब्दों द्वारा ही नहीं, अपितु सर्वनाम शब्दों द्वारा और क्रिया शब्दों द्वारा भी की जा सकती है। तो बच्चों, आओ अब हम अपनी उत्थान hindi व्याकरण पुस्तक के पाठ दस में आए टॉपिक वचन का अध्ययन करेंगे। वचन यानी कि नंबर यानी कि संख्या। निम्नलिखित कुछ उदाहरण दिए गए हैं। यहाँ पर अशोक ने आइसक्रीम ली, आइसक्रीम यहाँ एक वचन का बोध करवा रही है। मंजीत ने टॉफियां ली, टॉफियां यहाँ एक से अधिक का बोध करवा रही हैं। और तो बच्चों, अब हमने इन उदाहरणों के माध्यम से क्या सीखा कि जिस शब्द से संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया की संख्या का बोध होता है उसे हम वचन कहते हैं। आपने ऊपर उदाहरणों से क्या देखा था कि हमें आइसक्रीम से एक, टॉफियों से टॉफियों के अनेक होने का और गुब्बारे शब्द से उसके एक नहीं बल्कि अनेक होने का बोध होता है। इसीलिए यहाँ पर जिस शब्द से संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया की संख्या का बोध होता है उसे हम वचन कहते हैं। बच्चों, अब हम वचन के भेदों के बारे में जानेंगे। वचन के दो भेद होते हैं, एक वचन और बहुवचन। एक वचन, जिस शब्द से एक वस्तु या एक प्राणी का बोध होता है उसे एक वचन कहते हैं, जैसे चूहा, पुस्तक, तितली और लड़का। देखो बच्चों, आपको इन चित्रों में क्या दिख रहा है? केवल एक चूहा, एक पुस्तक, लड़का भी एक और तितली भी एक। इसीलिए इनके साथ चूहा, पुस्तक और तितली और लड़का जैसे शब्दों का प्रयोग हुआ है, क्योंकि यह एक का बोध करवा रहे हैं, इसीलिए यह एक वचन है।
बहुवचन। जिस शब्द से एक से अधिक वस्तुओं या प्राणियों का बोध होता है, उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे चूहे, पुस्तकें, तितलियाँ और लड़के। यहाँ पर चूहा एक से अधिक है, यानी कि यहाँ अब चूहा शब्द का प्रयोग नहीं, अपितु चूहे शब्द का प्रयोग हुआ है। और यहाँ पुस्तकें भी एक से अधिक हैं, इसीलिए यहाँ पर पुस्तक नहीं, अपितु पुस्तकें शब्द का प्रयोग हुआ है। तितलियाँ और लड़के शब्द का प्रयोग हुआ है और यह बहुवचन का बोध करवा रहे हैं। इसीलिए जिस शब्द से किसी एक से अधिक वस्तु या प्राणी का बोध होता है, उसे बहुवचन कहते हैं। अब हम यह जानेंगे कि इन वचनों की पहचान अब हम कैसे कर सकते हैं। तो इसकी पहचान हम दो माध्यमों द्वारा कर सकते हैं। पहला है संज्ञा और सर्वनाम शब्दों द्वारा, दूसरा है क्रिया शब्दों द्वारा। तो बच्चों, अब हम जानेंगे कि संज्ञा शब्दों द्वारा हम वचनों की पहचान कैसे कर सकते हैं। पहली उदाहरण देखेंगे। लड़का दौड़ रहा है। यहाँ पर लड़का सिंगुलर है, इसीलिए रहा है के साथ लड़का शब्द का प्रयोग हुआ है। लड़के यहाँ पर अधिक हैं, यानी कि प्लूरल हैं, इसीलिए लड़के दौड़ रहे हैं शब्द का प्रयोग हुआ है और दौड़ रहे हैं के साथ लड़के शब्द का प्रयोग हुआ है, इसीलिए यह बहुवचन का बोध करवा रहे हैं। लड़का एक वचन और लड़के बहुवचन का बोध करवा रहे हैं। नौकर ने सफ़ाई कर ली, नौकरों ने सफ़ाई कर ली। यहाँ पर नौकर एक और नौकरों एक से अधिक का बोध करवा रहे हैं, यानी कि नौकर एक वचन का और नौकरों शब्द हमें बहुवचन का बोध करवा रहे हैं। वह भाग गया, वे भाग गए। वह यहाँ पर सर्वनाम है, वह भाग गया यहाँ पर एक वचन का बोध और वे भाग गए हैं यहाँ पर एक से अधिक का बोध करवा रहे हैं, इसीलिए वे बहुवचन का बोध करवा रहा है। मैं पढ़ने गया था, यहाँ पर मैं शब्द एक वचन और हम पढ़ने गए थे यहाँ पर बहुवचन का बोध करवा रहे हैं, इसीलिए संज्ञा और सर्वनाम से भी हम वचनों की पहचान कर सकते हैं। अब हम जानेंगे क्रिया शब्दों द्वारा वचन की पहचान कैसे की जा सकती है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि hindi भाषा में बहुत सारे ऐसे शब्द आते हैं जिनका एक वचन और बहुवचन रूप एक जैसा ही लगता है, यानी इनकी पहचान करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इनकी पहचान हम वाक्य में आए क्रिया शब्दों द्वारा कर सकते हैं, यानी कि वाक्यों में क्रिया के द्वारा हम ये जान सकते हैं कि शब्द एक वचन है या बहुवचन है। आइए इसे एक उदाहरण के माध्यम द्वारा हम जानने का प्रयास करते हैं। जैसे बैल घास चर रहा है, बैल घास चर रहे हैं। यहाँ पर चर रहा है एक वचन का और चर रहे हैं हमें बहुवचन का बोध करवा रहे हैं। यानी कि अब हमें बैल के एक वचन और बहुवचन होने का ज्ञात इसके क्रिया रूप से होता है। इसी प्रकार छात्र खेल रहा है एक वचन, छात्र खेल रहे हैं बहुवचन का बोध करवा रहे हैं और इसकी पहचान हमें क्रिया के रूप द्वारा होती है। क्या सीखा कि वचन की पहचान केवल संज्ञा और सर्वनाम ही नहीं अपितु क्रिया शब्दों द्वारा भी की जा सकती है। तो बच्चों, अब हम जानेंगे कि hindi भाषा में कुछ ऐसे भी संज्ञा शब्द होते हैं जिनका सदा प्रयोग एक वचन में ही होता है, जैसे वर्षा, पानी, जनता, आकाश, घी, जाति इत्यादि। इन सभी शब्दों का प्रयोग हमेशा एक वचन में ही होता है। जैसे कि वर्षा, सभी शहरों में वर्षा हो रही है, शहर में वर्षा हो रही है। यहाँ पर वर्षा का रूप हर हालत में एक ही रहता है, इसका रूप नहीं बदला। इसी प्रकार सदा बहुवचन में रहने वाले संज्ञा शब्द जैसे कि समाचार, आंसू, होश, उपदेश, दर्शन, प्राण, होंठ, भाग्य इत्यादि। इन सभी शब्दों का प्रयोग हमेशा बहुवचन के रूप में ही होता है। अब देखिए, जैसे कि आंसू शब्द को लेते हैं, हम कभी ये नहीं कहते कि आंख से एक आंसू बहा या दो आंसू बहे या कुछ आंसू बहे। इसका प्रयोग हमेशा आंसू ही रहता है, बहुवचन के रूप में ही होता है। यानी कि आंसू शब्द का चाहे एक हो चाहे बहुवचन हो, इसका प्रयोग हमेशा बहुवचन में ही होता है। एक वचन शब्दों का बहुवचन के रूप में प्रयोग। किसी व्यक्ति विशेष के प्रति आदर और सम्मान प्रकट करने के लिए एक वचन के स्थान पर बहुवचन का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि उदाहरण के देखिए, सरदार भगत सिंह सच्चे राष्ट्र भगत थे। महात्मा गांधी सत्य और अहिंसा के पुजारी थे। मेरे भैया अमृतसर से आए हैं। दादी जी मंदिर जा रही हैं। यहाँ देखिए, सरदार भगत सिंह एक वचन है, यानी कि केवल एक व्यक्ति की बात की गई है, परंतु इसके साथ हमने सच्चे राष्ट्रीय भगत थे यानी कि बहुवचन का प्रयोग किया गया है। यानी कि यहाँ एक वचन के साथ बहुवचन का प्रयोग हुआ है क्योंकि इनके प्रति आदर और सम्मान प्रकट करने के लिए। अब बच्चों, हम ये तो नहीं कहेंगे कि सरदार भगत सिंह एक सच्चा भगत था, राष्ट्रीय भगत था, महात्मा गांधी सत्य और अहिंसा का पुजारी था। तो हमने ये थे शब्द केवल इनके लिए आदर और सम्मान प्रकट करने के लिए लगाया है। क्या आप अपने घर में अपने बड़े भाई बहन या मम्मी पापा को था शब्द लगाते हैं कि मेरे डैडी आए थे यही बोलेंगे ना? ये तो नहीं कहेंगे कि मेरे पापा आया था, मेरा भैया आया था। नहीं ना तो हम किस शब्द का प्रयोग करते हैं आदर और सम्मान के लिए? मेरे भैया अमृतसर से आए हैं, दादी जी मंदिर जा रही हैं। ये केवल शब्द हम प्रयोग करते हैं आदर और सम्मान प्रकट करने के लिए। आज हमने क्या सीखा? वचन, वचन के भेद और वचन की पहचान किस प्रकार की जा सकती है। hindi व्याकरण में वचन को बदलने के, यानी कि एक वचन से बहुवचन को बदलने में कुछ नियम निर्धारित किए गए हैं। उन नियमों का अध्ययन हम नेक्स्ट सेशन में करेंगे। तब तक के लिए good bye, stay home, stay safe.